Hey guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Abhidev and इस video में हम auto sweep in facility के बारे में बात करने वाले हैं Punjab National Bank से रिलेटेड। मैंने already auto sweep in facility से रिलेटेड आईसीआईसीआई बैंक की, एसबीआई बैंक की एंड एचडीएफसी बैंक की वीडियोस क्रिएट करके रखी है। सो गाइस, अगर आपका बैंक अकाउंट इन तीनों किसी बैंक्स में है तो आप डेफिनेटली उन वीडियोस को जाकर देख सकते हैं। मैं सभी वीडियोस को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगा। तो जैसे कि आप सभी को पता ही है, auto sweep in facility is a combination of your savings account and your FD interest rates. ये मेक श्योर करता है अगर आप अपना सेविंग्स अकाउंट एफडी अकाउंट से लिंक करते हैं तो आपको एफडी का इंटरेस्ट रेट मिल सके। लाइक like आपको इसके लिए एक थ्रेशोल्ड लिमिट सेट करनी पड़ती है एंड उसके ऊपर जो भी पैसा आपके अकाउंट में आता है लाइक सेविंग्स अकाउंट में, उसमें आपको एफडी का इंटरेस्ट रेट मिलता है। बाय the way, हर एक बैंक में auto sweep in facility को अलग अलग नाम दिया गया है एंड अगर हम यहाँ पर Punjab National Bank के बारे में बात करें तो इसको प्रूडेंट स्वीप स्कीम बोला जाता है। हम इस video में auto sweep in facility Punjab National Bank में अच्छे से कवर करने वाले हैं। सो गाइस, video को स्टार्ट करते हैं एंड आगे बढ़ने से पहले video को लाइक जरूर कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। So yeah let's start the video. मैं आपको Punjab National Bank की वेबसाइट पर लेके चलता हूं एंड अभी करंट में क्या इसकी डिटेल्स है हम वन बाय वन देखते हैं। सो, आप यहां पर स्क्रीन पर देख सकते हैं Punjab National Bank में काफ़ी टाइप के आपको बैंक अकाउंट मिलते हैं। लाइक आपके जो सेविंग्स अकाउंट होते हैं वो बहुत सारे टाइप्स के होते हैं एंड इसमें आप देख सकते हैं pnb आरोग्य सेविंग स्कीम है, pnb उन्नति सेविंग्स फंड अकाउंट है, PNB savings account product for premium customers है। सो आपको ऐसे वैरायटी ऑफ अकाउंट्स दिखेंगे यहाँ पर। तो आप यहाँ पर एक और अकाउंट देख पाएंगे which is PNB S F prudent sweep deposit scheme for individuals. So ये जो पर्टिकुलर अकाउंट टाइप होता है इसमें आपको स्वीप इन फैसिलिटी मिलती है। अगर आपका ऑलरेडी एक सेविंग्स अकाउंट है तो आप Punjab National Bank की ब्रांच विजिट करके इसको कन्वर्ट करा सकते हैं स्वीप इन वाले अकाउंट में, जिसमें इसको हम PNB S F prudent sweep deposit scheme बोलते हैं। सो, जब भी आप अपने अकाउंट को स्विच कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको स्वीप इन की फैसिलिटी मिल जाती है। स्वीप इन की फैसिलिटी में जो आपको अकाउंट मिलता है उसमें आपको minimum quarterly average balance maintain करके रखना पड़ता है विच इज़ 25,000। अगर आप ये मेंटेन नहीं करते हैं तो आपको 400 रुपीज़ फीस लगती है पर क्वार्टर। सो इसमें जो भी आपका सेविंग्स अकाउंट आपको मिलता है उसमें आपको 25,000 रुपीज़ एवरेज मेंटेन करके रखना पड़ेगा इन अ क्वार्टर एंड अगर आप वो नहीं कर पाएंगे तो आपको 400 रुपीज़ की फीस यहाँ पर पे करना पड़ेगी ईच क्वार्टर। एंड यहाँ पर अगर हम स्वीप इन एंड आउट की फैसिलिटी के बारे में बात करें तो sweep in and out shall take place in savings account after the cut off level of 50,000 rupees, that is having a balance of over 50,000 rupees with a minimum sweep out sweep in of rupees 5,000 and thereafter in multiples of 5,000। So यहाँ पर जो आपकी sweep in and sweep out की थ्रेशोल्ड लिमिट होती है वो मिनिमम 50,000 रुपीज़ होती है।
एंड उसके ऊपर आपके अकाउंट में जो भी पैसा होता है, लाइक अगर आपने फिफ्टी थाउजेंड लिमिट उसकी सेट करी है, वैसे आप इससे नीचे तो नहीं कर सकते हैं एंड इसके ऊपर अमाउंट डेफिनेटली कर सकते हैं like sixty thousand, sixty five thousand. But for example अगर मैंने फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ की लिमिट सेट करके रखी है तो यहाँ पर अमाउंट स्वीप इन और स्वीप आउट फाइव थाउजेंड रुपीज़ के मल्टीपल में हो सकता है। तो यहाँ पर हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, आपके अकाउंट में ऑलरेडी पच्चीस हज़ार रुपये रखे हुए हैं which is quarterly average balance required. So आपने इतना मिनिमम मेंटेन करके रखा है एंड आपके अकाउंट में और तीस हज़ार रुपये आते हैं। सो टोटल यहाँ पर सम हो जाता है फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़। आपके सेविंग्स अकाउंट में फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ पड़े हैं एंड अगर आपने थ्रेशोल्ड लिमिट यहाँ पर फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ सेट करके रखी है तो ऑटोमेटिकली जो आपको पाँच हज़ार रुपये एक्स्ट्रा आया है उसकी एफ डी ए क्रिएट कर देगा। अगर हम एक और एग्जांपल लेके देखते हैं तो आपके अकाउंट में तीस हज़ार रुपये ऑलरेडी रखे हैं एंड अगर आपने और उसमें तीस हज़ार रुपये डाले तो आपके अकाउंट का बैलेंस यहाँ पर सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ हो जाएगा। तो बैंक क्या करेगा, फाइव थाउजेंड के मल्टीपल्स में ऑटोमेटिकली एफ डी क्रिएट करेगा। तो यहाँ पर टेन थाउजेंड रुपीज़ की एफ डी ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाएगी स्वीप इन के through. And same goes for sweep out. अगर आपका अकाउंट में आपने कोई चेक किसी को दिया है एंड आपके सेविंग्स अकाउंट में पैसा कम पड़ रहा है उसके लिए, तो ये ऑटोमेटिकली एफडी को ब्रेक करेगा एंड जो भी बचा हुआ पैसा होगा वो एफडी से लेकर चेक को क्लियर कर देगा। सो, सभी बैंक अकाउंट की तरह इसमें भी काफी सिंपल है ऑटो स्वीप इन फैसिलिटी। अगर आप यहाँ पर एफडी क्रिएट करते हैं तो आपको मिनिमम 46 डेज के लिए एफडी यहाँ पर क्रिएट करनी पड़ेगी एंड 46 डेज से लेकर मैक्सिमम आप 179 डेज की एफडी यहाँ पर क्रिएट करके रख सकते हैं विच इज सिक्स मंथ्स। एंड इस टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग जो भी Punjab National Bank का इंटरेस्ट रेट चल रहा होगा एफडी का, वो आपको उस एफडी पर मिल जाएगा। मैं यहाँ पर करंट अभी जो एफडी के रेट्स चल रहे हैं Punjab National Bank में उसका पिक्चर ऐड कर दूंगा स्क्रीन पर सो that आपके लिए वो इजी हो। सो ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन थी। सो यहाँ पर मेंशन करा गया है the fund will be swept, that is cancellation of fixed deposit in case of need on last in first out basis L I F O. So आपकी जो सबसे लास्ट में एफडी क्रिएट करी गई होगी सबसे पहले वो ब्रेक होगी in case of emergency and उससे पैसा चेक के थ्रू या जो भी आप वे के थ्रू पैसा सामने वाले को भेज रहे हैं उससे क्लियर हो जाएगा। एंड बाकी और जो भी फ्री की फैसिलिटीज ये प्रोवाइड कर रहा है वो आप यहाँ पे स्क्रीन पर देख सकते हैं। मैं Punjab National Bank की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा सो दैट आप डायरेक्ट जाकर अभी का करंट सिनेरियो देख सकते हैं, लाइक अभी का इसमें इन्फॉर्मेशन एडेड है नहीं। सो गाइस ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन थी ऑटो स्वीप इन फैसिलिटी से related in Punjab National Bank. I hope मैंने इस वीडियो में सारी चीजें कवर कर ली है जिसकी आपको नीड होगी एंड आपके और कुछ भी डाउट्स हैं एंड आपको और किसी बैंक की वीडियोस देखनी है डेफिनेटली वो सब आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मैं ट्राई करूंगा सभी क्वेश्चंस को आंसर करने का। अंटिल देन अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगे देन डेफिनेटली इस वीडियो को लाइक जरूर करना। See you guys in the next video.